दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद इरफान और आप देख रहे हैं BusinessandInformative चैनल। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें। शुक्रिया। ये वीडियो SkyTrain Metro Vancouver के बारे में है, जो वैंकूवर, ब्रिटिश कोलंबिया, कनाडा में राब्ते का जरिया है। SkyTrain metro Vancouver regional district में दरमियानी सलाहियत का तेज़ रफ्तार ट्रांजिट सिस्टम है, जो वैंकूवर, ब्रिटिश कोलंबिया, कनाडा में राब्ते का जरिया है। स्काई ट्रेन के पास उनासी अशारिया छः किलोमीटर उनचास अशारिया पाँच मील के का ट्रैक है और ये मुकम्मल तौर पर खुदकार ट्रेनों का इस्तेमाल करता है, जो ट्रैक्स पर ज़ेर ज़मीन और बुलंद गाइडवेज पर चलती है, जिससे स्काई ट्रेन को मुस्तकिल तौर पर वक्त पर पहुंचने में आसानी होती है। स्काई ट्रेन का नाम एक्सपो छियासी के दौरान इस सिस्टम के लिए वज़ा किया गया था, क्योंकि पहली लाइन एक्सपो बुनियादी तौर पर डाउनटाउन वैंकूवर के बाहर एलिवेटेड गाइडवे पर चलती है, जो मेट्रोपॉलिटन इलाके के खूबसूरत नज़ारे फराहम करती है। स्काई ट्रेन दरियाए फ्रेजर को उबूर करने के लिए दुनिया का दूसरा तवील तरीन केबल से चलने वाला ट्रांजिट पुल, जिसे स्काई बुर्ज कहा जाता है, इस्तेमाल करता है। दो दिसंबर 2016 को एवरग्रीन एक्सटेंशन के आगाज़ के साथ ही स्काई ट्रेन कनाडा का सबसे लंबा रैपिड ट्रांजिट सिस्टम और दुनिया का सबसे तवील मुकम्मल तौर पर खुदकार ड्राइवर लेस सिस्टम बन गया। Shanghai metro, Singapore MRT, Kuala Lumpur rapid KL और दुबई मेट्रो की खुदकार लाइनों की कुल लंबाई स्काई ट्रेन की लाइनों से ज़्यादा है। स्काई ट्रेन के पास तिरपन station हैं जो तीन लाइनों के ज़रिए काम करते हैं: expo line, millennium line और कैनेडा लाइन। एक्सपो और millennium lines British Columbia rapid transit company TransLink, असल में bc transit के के मुआहदे के तहत चलती हैं, जो कि एक इलाकाई सरकारी ट्रांसपोर्टेशन एजेंसी है। कनाडा लाइन उन्हीं उसूलों पर प्राइवेट कंसेशनर प्रोटेंस बीसी के जरिए ट्रांसलिंक के मुआहदे के तहत चलाई जाती है और ये इलाकाई ट्रांसपोर्ट सिस्टम का एक मुनज़्ज़म हिस्सा। स्काईट्रेन किराया का निज़ाम इस्तेमाल करता है, जिसका इश्तराक दीगर मकामी ट्रांजिट सर्विसेज के साथ होता है और इसे मेट्रो वैंकूवर ट्रांजिट पुलिस के ज़रिए कंट्रोल किया जाता है। स्काईट्रेन अटेंडेंट तीन चौथाई इब्तदाई तिब्बी इमदाद, हंगामी रद्द अमल, हिदायत और कस्टमर सर्विस फराहम करते हैं, किरायों का मुआयना करते हैं, ट्रेन की खराबियों की निगरानी करते हैं और अगर ज़रूरी हो तो ट्रेनों को मैनुअली तौर पर चलाते हैं। Metro Vancouver, British Columbia transit की किस्म दरमियानी सलाहियत का तेज़ रफ्तार ट्रांजिट सिस्टम। लाइनों की तादाद तीन और स्टेशनों की तादाद तिरपन है। सालाना तकरीबन 200 मिलियन अफराद इस्तेमाल करते हैं। छत्तीस साल पहले दिसंबर एक हज़ार नौ सौ।
सौ पचासी को ऑपरेशन का आगाज़ हुआ। गाड़ियों की तादाद दो सौ अट्ठानवे ट्रेन की लंबाई दो, चार या छः car train seat. Expo line, sky train. Expo line Vancouver के वाटरफ्रंट station को सिरे के किंग जॉर्ज station से जोड़ती है, बुनियादी तौर पर वेस्ट मिनिस्टर और वैंकूवर ट्राम वे कंपनी के ज़रिए एक हज़ार आठ सौ नब्बे में एक इंटर अर्बन लाइन के तौर पर कायम करदा रास्ते के साथ। expo line असल में मिलेनियम लाइन के खिलने तक सिर्फ स्काई ट्रेन ए के तौर पर कहा जाता है, एक्सपो छियासी के वक्त में एक हज़ार नौ सौ पचासी में बनाई गई थी। अब इसके चौबीस station हैं। expo line शुरू में सिर्फ न्यू वेस्ट मिनिस्टर station तक चलती थी। एक हज़ार नौ सौ नवासी में इसे कोलंबिया station तक बढ़ा दिया गया और एक हज़ार नौ सौ नब्बे में स्काई बुर्ज के मुकम्मल होने के बाद ये दरियाए फ्रेजर के पार सिरे में स्काट रोड station तक जारी रहा। एक हज़ार नौ सौ चौरानवे में expo line का टर्मिनस वस्ती सिरे में किंग जॉर्ज station बन गया। इसे आठ सौ चौवन मिलियन डॉलर एक हज़ार नौ सौ छियासी डॉलर के बजट से बनाया गया था। बाईस अक्टूबर दो हज़ार सोलह से expo line ट्रेनों ने वाटर फ्रंट और इस station के दरमियान पिछली मिलेनियम लाइन सर्विस को संभालते हुए प्रोडक्शन वी उनसठ station के लिए एक नई ब्रांच पर काम करना शुरू किया। रश के औकात में वाटर फ्रंट और कोलंबिया के दरमियान ट्रेनें हर दो से तीन मिनट पर आती हैं। वाटर फ्रंट और किंग जॉर्ज के दरमियान रश के औकात में हर दो से पाँच मिनट पर ट्रेनें आती हैं, जबकि वाटर फ्रंट और प्रोडक्शन वे के दरमियान ट्रेनें हर छः से सात मिनट के बाद रश के वक्त में आती हैं। मिलेनियम लाइन बाईस अक्टूबर दो हज़ार सोलह से पहले मिलेनियम लाइन ने न्यू वेस्ट मिनिस्टर में वाटरफ्रंट station से कोलंबिया station तक expo line के साथ ट्रैक्स का इश्तराक किया, फिर नॉर्थ burnaby और ईस्ट वैंकूवर के जरिए अपने बुलंद रास्ते पर चलते हुए वैंकूवर कम्युनिटी के करीब क्लार्क station पर इख्तिताम पजीर हुआ। कॉलेज का ब्रॉडवे कैंपस इसे एक दो बिलियन के बजट पर बनाया गया था और कमर्शियल ड्राइव station अब कमर्शियल ब्रॉडवे station से क्लार्क station तक हतमी तौसी छह जनवरी दो हज़ार छह को खोली गई थी। बाईस अक्टूबर दो हज़ार सोलह से एक दिसंबर दो हज़ार सोलह तक मिलेनियम लाइन से लावी टाउन सेंटर station तक चलती रही। दो दिसंबर दो हज़ार सोलह तक मिलेनियम लाइन वैंकूवर में station और कोक्विटलाम में लाफार्ज station के दरमियान काम करती है। मिलेनियम लाइन के सत्रह station हैं, जिनमें से तीन expo line, commercial Broadway, production way university और लोहेड टाउन सेंटर के साथ ट्रांसफर station हैं और दो जो वेस्ट कोस्ट एक्सप्रेस मुसाफिर ट्रेन, मूडी सेंटर और कुकिटलम सेंट्रल से जुड़ते हैं।
मिलेनियम लाइन के असल station ब्रिटिश कोलंबिया के सरकर्दा आर्किटेक्ट्स ने डिज़ाइन किए थे और ये expo line के स्टेशनों से बहुत मुख्तलिफ हैं। 2004 में बस्बी और एसोसिएट्स आर्किटेक्ट्स बर्नबी के Brentwood town centre station के डिज़ाइनर्स को उनके काम के लिए आर्किटेक्चर में गवर्नर जनरल के तमगे से नवाजा गया। मिलेनियम लाइन्स एवरग्रीन एक्सटेंशन पर बर्नबी के लाउड टाउन सेंटर से कोक्विटलाम में लाफार्ज तक की तामीर 2016 में मुकम्मल हुई थी और इसे 2 दिसंबर 2016 को रेवेन्यू सर्विस के लिए खोल दिया गया था। ये तौसी मिलेनियम लाइन में 11 किलोमीटर 6.8 मील और 6 नए स्टेशनों का इजाफा करती है। Canada line Canada line water front station के मरकज़ से शुरू होती है, फिर जुनूब में वैंकूवर से होती हुई रिचमंड और सी आइलैंड के शहर तक जाती है। बुर्ज पोर्ट station से कनाडा लाइन दो शाखों में तकसीम हो जाती है, एक मगरिब की तरफ वैंकूवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के एयरपोर्ट station की तरफ और दूसरी जुनूब की तरफ रिचमंड के शहर के मरकज़ में वाक़ रिचमंड ब्रैग हाउ सीन station की तरफ जाती है। 17 अगस्त 2009 को खोली गई कनाडा लाइन ने स्काई ट्रेन नेटवर्क में 15 station और उन्नीस अशारिया दो किलोमीटर ग्यारह अशारिया नौ मील का इजाफा किया। वाटर फ्रंट station वाहिद station है जहां कनाडा लाइन बराह रास्त expo line से जुड़ती है। ताहम Vancouver city centre station Renville station से पैसिफिक सेंटर माल के रास्ते तीन मिनट की पैदल सफ़र के अंदर है, जिससे expo line में गैर सरकारी मुंतकिली होती है। कनाडा लाइन की लागत एक अशारिया नौ डॉलर्स बिलियन है, जिसे कनाडा और ब्रिटिश कोलंबिया की हुकूमतों और बीसी ने माली इआनत फराहम की। कनाडा लाइन की ट्रेनें जो हुंडई रोटेम की तरफ से बनाई गई हैं, मुकम्मल तौर पर खुदकार हैं, लेकिन एक्सपो और मिलेनियम लाइंस के बम्बार्डियर के बनाए हुए बेड़े से मुख्तलिफ डिज़ाइन की है। वो लकीरी इंडक्शन मोटर टेक्नोलॉजी के बजाय रिवायती इलेक्ट्रिक मोटर्स इस्तेमाल करते हैं। Canada line tracks sky train के बाकी नेटवर्क के साथ आपस में नहीं जुड़ते हैं और एक अलग फ्लैट मेंटेनेंस डिपो है।